नमस्कार दोस्तों, Aloevera एक ऐसी औषधि है जो हर घर में पाई जाती है। Aloevera भले ही एक छोटा सा पौधा है, लेकिन इसके गुण अनेकों हैं। इसके अनगिनत फायदों के कारण ही इसे आज लगभग हर घर में इस्तेमाल किया जाता है। और Aloevera के फायदे हमारे स्वास्थ्य के लिए हैं, त्वचा के लिए हैं या बालों के लिए अनेक तरह से प्रयोग किए जाते हैं। और Aloevera को आयुर्वेद में घृत कुमारी के नाम से जाना जाता है। Aloevera भले ही एक छोटा सा पौधा हो, लेकिन अपने गुणों के कारण यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा ही आवश्यक है। Aloevera के कई ऐसे औषधीय गुण हैं जो आज अनेक प्रकार की बीमारियों में भी प्रयोग किया जा रहा है। Aloevera के औषधीय गुण की अगर बात की जाए तो इसमें एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी और ऐसे ही कई अन्य गुण मौजूद हैं। इसके साथ ही इसमें विटामिन ए और फॉलिक एसिड जैसे जरूरी पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। यह एक health टॉनिक की तरह स्वास्थ्य के लिए लाभकारी हो सकता है। यह एक एकमात्र पौधा पाचन क्रिया से सुधार से लेकर रोग प्रतिरोधक क्षमता, यानी जो इम्यूनिटी को बूस्ट करे, हमारा इम्यूनिटी को मेंटेन करे, उसके साथ साथ डायबिटीज जैसी बीमारियों में भी लाभकारी होता है। तो चलिए देखते हैं अब Aloevera के फायदे क्या हैं। Aloevera के खाने से, Aloevera को स्किन पे प्रयोग करने से हमें किन किन चीज़ों में फ़ायदा मिल सकता है। जो सबसे पहला है वह है कि Aloevera वजन कम करने के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। बाहर का खाना और सही ढंग से शारीरिक क्रिया न करने से वजन बढ़ने की समस्या हो सकती है। ऐसे में अगर Aloevera juice का सेवन किया जाए तो कुछ ही हद तक इस परेशानी से छुटकारा मिल सकता है। दरअसल national centre for biotechnology information की वेबसाइट पर प्रकाशित चूहों पर किए गया एक शोध के अनुसार Aloevera में मौजूद एंटी ओबेसिटिक गुण की वजह से diet के कारण होने वाली मोटापे की समस्या कुछ हद तक कम हो सकती है। इसके अलावा यह ऊर्जा खपत को बढ़ाता है और शरीर में फैट को कुछ हद तक कम कर सकता है। और मोटापे और डायबिटीज की शुरुआती लक्षणों से पीड़ित मरीजों में भी Aloevera जेल से वजन कम होने की संभावना रहती है। दूसरा जो Aloevera का फायदा यह है कि Aloevera कब्ज के लिए भी काफ़ी लाभकारी होता है। कई लोग कब्ज के लिए तरह तरह की दवाइयाँ लेती हैं जिसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं। ऐसे में अगर प्राकृतिक चीज़ों का सेवन किया जाए तो कब्ज की परेशानी से राहत मिल सकती है। Aloevera में लैक्सेटिव पाया जाता है और पेट साफ करने का जो गुण है वह रहता है, जिससे यह हमारे कब्ज की बीमारी में काफ़ी लाभदायक होता है।
और यह मल को मुलायम कर देता है और पेट को साफ करने में मदद करता है। घृत कुमारी आसव के लाभ अगर आप जानेंगे तो Aloevera का सेवन करने से टाइप टू डायबिटीज़ के ग्रस्त मरीज का ब्लड शुगर लेवल कुछ हद तक संतुलित हो सकता है। Aloevera के एंटी डायबिटिक गुण मधुमेह में बहुत ही प्रभावकारी होता है। Aloevera के लाभ की बात करें तो यह पेट और पाचन तंत्र के लिए भी फायदेमंद है। पाचन संबंधी समस्याओं के लिए Aloevera जूस का सेवन किया जाता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए Aloevera काफ़ी लाभकारी होता है। Aloevera एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार Aloevera के सेवन से न सिर्फ ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होता है, बल्कि लीवर कोलेस्ट्रॉल भी कम हो सकता है। मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए भी घृत कुमारी काफ़ी लाभदायक है। Aloevera हमारे न्यूरोडिजेनरेटिव डिजीजेज जो होती हैं, जो हमारे मस्तिष्क की बीमारियां से जो जुड़ी हैं, जैसे मिर्गी होना, एक अध्ययन के मुताबिक Aloevera स्मरण शक्ति को बेहतर करने में मददगार है। रोग से बचाव के लिए भी Aloevera काफ़ी लाभदायक होता है। सूजन के लिए भी Aloevera काफ़ी लाभदायक होता है। गठिया के लिए घृत कुमारी का प्रयोग किया जा सकता है। मुंह के स्वास्थ्य के लिए भी प्रयोग किया जा सकता है। घाव भरने के लिए Aloevera को प्रयोग किया जा सकता है। Aloevera के सबसे बड़े लाभों में से एक हो सकता है कि आप घाव भरने में इसका प्रयोग कर सकते हैं। यह फाइब्रोब्लास्ट जो कोशिकाएं जो हमारे कोलाजन का उत्पादन करती हैं, उसके प्रसार में सुधार कर घाव भरने की प्रक्रिया को तेज कर देता है और यह रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए भी प्रयोग किया जाता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता मतलब होता है कि आपकी इम्यूनिटी, अगर आपकी इम्यूनिटी कम है तो Aloevera का प्रयोग जरूर करें। त्वचा को मॉइस्चराइज करने के लिए Aloevera को आज कई ऐसे कॉस्मेटिक जो कंपनियां हैं वो प्रयोग करते हैं और वे वह दिखाते हैं कि हम नेचुरली कैसे आपके त्वचा को मॉइस्चराइज बना सकते हैं। और झुर्रियों के लिए भी Aloevera जेल के फ़ायदे हैं कि आपके अगर त्वचा पे झुर्रियाँ आ चुकी है तो Aloevera का ज़रूर प्रयोग करें।